Hello friends, welcome back to my channel. और एक बार फिर मैं आ गई हूँ शिक्षक और शिक्षा से संबंधित खबरों से आप लोगों को रूबरू कराने। तो सबसे पहले है, हाई स्कूल में शिक्षकों के नियोजन शेड्यूल में किया बदलाव, शिक्षक पद पर चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र 28 मार्च तक। इसमें रिक्ति भी दी गई है कि माध्यमिक स्कूलों में जिला बार कितनी रिक्तियां हैं। वैसे आप लोग इस चीज़ से परिचित होंगे, लेकिन फिर भी मैं एक बार बता देती हूँ। हाई स्कूल के शिक्षक नियोजन शेड्यूल में बदलाव किया गया है। ये तो हम लोग कल देखे ही थे, जो कल में इसका अधिसूचना जारी हुआ था तो उस अधिसूचना को बताई थी। तो इस पूरे न्यूज़ को पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पूरा न्यूज़ पढ़ूंगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और भी न्यूज़ है बहुत सारे। तो वो शेड्यूल में बदलाव कर दिया गया है। अब 27 मार्च में, 27 मार्च को जिला परिषद में और 28 मार्च को क्या कहते हैं, सॉरी, 27 मार्च को नगर निकाय में और जिला परिषद में 28 मार्च को नियोजन पत्र वितरित होगा। अब जिलावार शिक्षकों की रिक्ति यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है, देख लीजिए। चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी यहाँ से ले सकते हैं या वीडियो को रोक के पॉज करके भी देख सकते हैं। सेकेंड है न्यूज़, चार केंद्रों पर हुई एसटीईटी की रद्द परीक्षा, नवादा से भी सात परीक्षार्थी। और चार केंद्र पर जो रद्द हो गई थी परीक्षा, वो परीक्षा हुई है और सात परीक्षार्थी जो नवादा के थे, जिनका भी एग्जाम नहीं हो पाया था, तो वो लोग भी दिए हैं। और अगर एडमिट कार्ड में आप सुधार चाहते हैं, बहुत सारे लोगों के एडमिट कार्ड में गड़बड़ी था, तो उसको अगर सुधार चाहते हैं तो 28 से एडमिट कार्ड में आप सुधार करवा सकते हैं। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 में शामिल होने के लिए भरे गए फॉर्म के आधार पर जारी एडमिट कार्ड में कोटि एवं लिंग से संबंधित त्रुटि सुधार के लिए बिहार बोर्ड ने अभ्यर्थियों को आखिरी मौका दिया है। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि एडमिट कार्ड में कोटि एवं लिंग से संबंधित सुधार के लिए 28 फरवरी से 2 मार्च तक वेबसाइट यहाँ पे दिया गया है, W W W dot B S E B S T E T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन पर जाकर अपने यूजर I D एवं पासवर्ड के माध्यम से उसमें सुधार कर सकते हैं। उक्त तिथि के बाद किसी त्रुटि का सुधार नहीं किया जाएगा। तो ये न्यूज़ हुआ सेकेंड न्यूज़। फर्स्ट न्यूज़ तो देखे ही है, अब थर्ड न्यूज़ पे चलते हैं। थर्ड न्यूज़ जो है नियोजित शिक्षक को लेकर है। नियोजित शिक्षकों की हड़ताल को लेकर हंगामा प्रदर्शन, ठीक है। विधानसभा में नियोजित शिक्षक की न्यूज़ को लेकर बहुत ज़्यादा ये हुआ। नियोजित शिक्षक जो अभी हड़ताल पे है उसको लेकर बहुत हंगामा हुआ कल विधान सभा में। विधानमंडल के दोनों सदनों में बुधवार को विपक्ष में नियोजित शिक्षकों की हड़ताल के मुद्दे पर हंगामा हुआ।
बेल में नारेबाजी और शोरगुल के कारण सदन की कार्यवाही दो बार स्थगित करनी पड़ी। विधानसभा में कांग्रेस के अवधेश कुमार सिंह और भाजपा माले के महबूब आलम ने नियोजित शिक्षक की हड़ताल का मामला उठाकर बहस के लिए कार्य स्थगन की मांग की। ऐसे अध्यक्ष ने, जिसे अध्यक्ष ने खारिज कर दिया, वह परिषद की कार्यकारी महा, सॉरी, सभापति हारून रशीद ने राजद के सुबोध कुमार के कार्य स्थगन प्रस्ताव को खारिज किया। इसके बाद है, शिक्षकों के मामले में दिया कोर्ट के आदेश का हवाला। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी क्या बोले, जरा इसको भी हम लोग देख लेते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि नियोजित शिक्षक सुप्रीम कोर्ट गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने भी बिहार सरकार की नीति की तारीफ की। कोर्ट ने कहा कि हमें नहीं लग रहा है कि नियोजित शिक्षक को लेकर राज्य सरकार का फैसला कहीं से भी भेदभावपूर्ण है या फिर कहीं नियमों का उल्लंघन हुआ है। राज्य सरकार शिक्षा को लेकर सही दिशा में बढ़ रही है। नियोजित शिक्षकों की संख्या लाखों में है, पर सरकारी शिक्षकों की संख्या कुछ हजार है। नियोजित शिक्षकों को समान काम के लिए समान वेतन से शिक्षा को लेकर सरकार की मुहिम को नुकसान पहुँच सकता है। शिक्षकों ने रखे थे बड़े बड़े वकील। मुख्यमंत्री ने कहा कि नियोजित शिक्षक से जरा पूछिए कि सुप्रीम कोर्ट में उन्हें पैरवी के लिए कौन कौन वकील थे। वे एक इतने बड़े बड़े वकील थे और हमारे पक्ष में कितने वकील थे, कहाँ से पैसा आया। शिक्षकों को जो भी करना है करें, लेकिन हम उनका बुरा नहीं करेंगे। हमसे जो बन पड़ेगा वह करेंगे। नीतीश के इशारों में राजद पर भी निशाना साधा, कहा कि आज नियोजित शिक्षकों के हमदर्द बन रहे हैं, वही उनको अयोग्य शिक्षक बता रहे थे। इसके बाद फिर नीतीश कुमार जी का बयान है कि नीतीश बोले, परीक्षा के समय शिक्षकों की हड़ताल गैरकानूनी, वेतन बढ़ाए हैं, आगे भी बढ़ाएँगे, लेकिन दबाव में झुकेंगे नहीं। ठीक है। इसके बाद है हाई स्कूल में अब 28 मार्च तक नियोजन पत्र, जो हम लोग पहले भी देख चुके हैं। शिक्षकों के मुद्दे को बेवजह तूल दे रहे लोग, शिक्षकों को अयोग्य बताने वाले आज दे रहे नसीहत, राजद ने किया बहिष्कार। शिक्षक अपनी छवि खराब न करे, पढ़ाने पर ध्यान दे, बढ़ाएँगे वेतन, ऐसा नीतीश कुमार जी का कहना था। शिक्षकों के हड़ताल पर हंगामा, चार सौ चौंतीस शिक्षक होंगे निलंबित। शिक्षकों के नियोजन पत्र अब सत्ताईस एवं अट्ठाईस मार्च को, मतलब अलग अलग न्यूज़पेपर का न्यूज़ है इसमें, इसलिए एक न्यूज़ रिपीट भी हो रहा है, है ना। और ये देखिए इसका है, एक हिंदुस्तान का था और ये अभी प्रभात खबर का है। शिक्षकों की हड़ताल को लेकर हंगामा, स्कूलों में अब बच्चों को हंसाने की अलग कक्षाएँ। मैं सोची हूँ ना कि इस तरीके से मतलब सारा न्यूज़ जो है अलग-अलग जगहों का भी आप लोगों को मिल जाएगा, क्योंकि सारे जगह का न्यूज़पेपर तो पढ़ नहीं पाते हैं ना हम लोग, इसलिए शिक्षक अपना फर्ज निभाए, हमें उनकी चिंता है, सीएम।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने कहा, ये हिंदुस्तान का है, मुजफ्फरपुर का, अपना फर्ज निभाए, सरकार उनकी चिंता करती रही है और आगे भी करेगी। उन्होंने कहा कि शिक्षक का मूल काम बच्चों को पढ़ाना है, बच्चों का पढ़ाई बाधित करना गैरकानूनी है। हम सभी शिक्षकों के खिलाफ नहीं थे, हम कभी शिक्षकों के खिलाफ नहीं थे, हम विरोधी होते तो उनकी बहाली ही क्यों करते। बुधवार को विधान परिषद में राज्यपाल के अभिभाषण पर सरकार की ओर से जवाब देते वक्त मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने शिक्षकों को चार हज़ार से तीस हज़ार तक पहुंचाया है, आगे और भी बढ़ाएंगे, पर हड़ताल करना गलत है। मुख्यमंत्री ने शिक्षक हड़ताल के मुद्दे पर खुलकर सरकार का पक्ष रखा। कहा कि हमने तो पंचायतों और निकायों को संविधान सम्मत उनका अधिकार दिया, उन्होंने बहाली की, हम तो ग्रांट दे रहे हैं। कहा कि पहले शिक्षा मित्रों को सिर्फ सोलह से सत्रह सौ रुपये मिलते थे, हमने चार हज़ार पर अनुबंध पर बहाली की, फिर इसे बढ़ाकर अट्ठाईस से तीस हज़ार तक ले गए। सरकार के पास बजट उपलब्धता की भी सीमा है, ऐसा नहीं हो सकता कि बार बाकी सारी योजनाएं रोककर सारा पैसा नियोजित शिक्षक को ही दे दे। फिर है ये आज का, आज न्यूज़पेपर का, शिक्षकों की हड़ताल गैरकानूनी नीतीश। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस टी ई टी दो हज़ार उन्नीस में आवेदन पत्र में त्रुटि सुधार एवं परीक्षा शुल्क जमा करने के संबंध में आवश्यक सूचना, इसको मैं पहले ही दिखाई हूँ। तो आज थे शिक्षा सब जगत का जितना भी आज खबर था शिक्षक बहाली और नियोजित शिक्षक से संबंधित, तो सारा मैं आप लोगों को बताई हूँ। जो भी लोग चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लें, ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और इसी तरह का न्यूज़ लेकर मैं अपने चैनल पे आते रहती हूँ। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।